जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आज के इस वीडियो में। दोस्तों RRB JE group D, ALP tech और पैरामेडिकल, आखिरकार इनकी एग्ज़ाम कब होगा और जो Joining बाकी है जिन जिन की, तो वो कब तक होगी। तो रेलवे की तरफ से एक ऑफिशियल नोटिफिकेशन आया है, उसमें पूरा का पूरा इंडिकेशन बता दिया गया है और एज वेल जो वेस्टर्न रेलवे है उन्होंने ऑनलाइन ट्रेनिंग भी स्टार्ट कर दी गई है। तो दोस्तों रेलवे भी कहीं ना कहीं बहुत अच्छे इनिशिएटिव ले रहे हैं ये कोरोना के बीच। तो अपन देखते हैं, बहुत शॉर्ट इन्फॉर्मेशन है, लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। बट उससे पहले अभी तक अगर आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। दोस्तों ये देखिएगा यहाँ पर वेस्टर्न रेलवे, ये फेसबुक ऑफिशियल पेज पर आया है, आप जाकर चेक कर सकते हैं। Zonal electric training centre Vadodara started teaching online courses for loco pilot and assistant loco pilot. 276 candidates है दोस्तों, आप देख सकते हैं यहाँ पर। Loco pilot and assistant loco pilot are undergo training through e learning app without attending the classroom physically in a week. दोस्तों वेक ऑफ कोरोना वायरस, आप देख सकते हो लॉकडाउन के बीच कहीं ना कहीं बहुत अच्छा इनिशिएटिव है कि जो कैंडिडेट्स घर पर हैं और उनके पास कोई वर्क नहीं है तो उन्होंने भी जो ऑनलाइन कोर्सेज है ऑनलाइन पढ़ाना वो शुरू कर दिया है ई लर्निंग के थ्रू, और कैंडिडेट्स को पढ़ाया जा रहा है, उन्हें एक्टिविटी, उन्हें असाइनमेंट दिए जा रहे हैं और उन्हें वो ऑनलाइन ही सबमिट करना है। तो दोस्तों बहुत अच्छा इनिशिएटिव हो सकता है कि जेई वाले जो भी कैंडिडेट्स हैं जिनका Joining हो चुका है उनको भी ऐसा प्रोसीजर स्टार्ट कर दिया जाए। दोस्तों अब मैं ऑफिशियल नोटिफिकेशन बताता हूँ, उसमें Joining और ट्रेनिंग का क्या पूरा का पूरा दिया हुआ है। तो ये आ चुके हैं अपन, देखिए नोटिफिकेशन जो 24 तारीख को आया हुआ है, government of India, ministry of railway, railway board, ये नोटिस नंबर भी चेक कर सकते हैं आप। और general manager all zonal railways Konkan railway corporation, इन सभी के लिए ये एप्लीकेबल है मान्य। आप सब्जेक्ट देख सकते हैं, रिफ्रेशर्स, जितने भी रिफ्रेशर्स हैं अभी रेलवे में जो ज्वाइन करने वाले हैं, रिक्रूट होने वाले हैं, and other safety courses for running category staff, ठीक है। अब यहाँ पर दोस्तों फर्स्ट इसमें लिखा हुआ है, मैं पूरा का पूरा आपको पढ़ के दिखा देता हूँ, आप चाहे तो गूगल पे जाके इसे सर्च कर मिल जाएगा, ये स्क्रीनशॉट ले लीजिए इसका। अब फर्स्ट इसमें लिखा हुआ है जितने भी रिफ्रेशर्स हैं और जितने भी सेफ्टी कोर्सेस हैं कैटेगरी स्टाफ के, उन्हें मार्च और अप्रैल में करवाना था, बट ड्यू टू कोरोना इसे डिफर्ड और इसे पोस्टपोन कर दिया गया है मई 2020। देखिए मई के बाद ये शुरू हो जाएगा। अब उसमें आगे क्या लिखा हुआ है, keeping in view of situation of COVID nineteen it is likely the social distancing. दोस्तों आप सभी को पता है कोरोना के जैसे ही संक्रमित पेशेंट आगे बढ़ते जा रहे हैं और डिस्टेंसिंग, जो सोशल डिस्टेंसिंग है कि आपको अपने पूरी सेहत का ध्यान रखना है, एज वेल एज जो सोसाइटी है उसमें अगर ऐसा लगता है कि कोरोना के मरीज ज़्यादा बढ़ते जा रहे हैं, सोशल डिस्टेंसिंग एप्लीकेबल है, इसका मतलब है कि आगे भी ये जो प्रोसीजर है हो सकता है कि थोड़ा सा और डिले हो। तो इसीलिए जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया है वो प्रोवाइड कर रही है और गवर्नमेंट ऑफ रेलवे जो है वो ऑनलाइन कोर्सेज, ई लर्निंग सभी कैंडिडेट्स के लिए प्रोवाइड कर रही है।
अब आगे देखते हैं अपन, आगे इसमें लिखा हुआ दोस्तों ये देखिए आगे लिखा हुआ है कि जितने भी ऑनलाइन में जो प्रोवाइड किया जाएगा वो है थ्योरी वाला नॉलेज। थ्योरी वाला नॉलेज जितना भी है वो पूरा का पूरा ई लर्निंग के थ्रू बता दिया जाएगा। अब प्रैक्टिकल की बात बचती है तो प्रैक्टिकल जैसे उन्हें जो भी उनके इक्विपमेंट्स हैं वहाँ फील्ड पे जाना पड़ता है, उन्हें सब ईच एंड एवरी चीज़ें बताते हैं और फिर वो नोट डाउन करते हैं। तो वो वाला नॉलेज जब कोविड नाइन्टीन पूरा का पूरा ओवर हो जाएगा और एटमॉस्फेयर, बाहर का जो एटमॉस्फेयर है नॉर्मल हो जाएगा कि नहीं अब जा सकते हैं कैंडिडेट्स, उनको ले जाया जाएगा और उन्हें पूरा का पूरा वो वाला भी नॉलेज दे दिया जाएगा। बट जो अभी थ्योरी वाला नॉलेज है उनको घर पर देके प्रोवाइड कर रहे हैं, एज वेल एज उन्हें असाइनमेंट भी दे रहे हैं कि आप जाइए और कीजिए और हमें सबमिट कीजिए। जो भी जो एक्टिविटी होती है वो उनसे पूरी की पूरी ऑनलाइन करवाई जा रही है। और ये सब का सब आप देख सकते हैं यहाँ पर जितने भी जोनल हैं वो वहाँ पर उन्हें बता दिया गया है कि आप ऑनलाइन क्लासेस लेना शुरू कर दें। अब यहाँ पर आगे बता दिया गया है कि effort may however be made to start the regular classes room courses at the earliest. इन्हें सभी रेलवे को बता दिया कि आप जो ऑनलाइन कोर्सेज है वो जल्द से जल्द शुरू कर दिए। Ensure that all running staff are given the refresher and other safety courses. सभी जो रिफ्रेशर्स हैं और अदर सेफ्टी कोर्सेज हैं उन्हें बिल्कुल नॉर्मल तरीके से और एज सुन एज पॉसिबल उसे जल्दी स्टार्ट करें। फिर आगे लिखा है staff who are already overdue और will be due by thirty four twenty twenty for such courses. जो कोर्सेज ऑलरेडी शुरू हो चुके हैं या शुरू होने थे तीस चार दो हज़ार बीस तक, तो अब उन्हें बता दिया गया है कि अगर वो मैक्सिमम कोरोना के कारण बढ़ते हैं तो उन्हें टाइम दे दिया गया है कि within the two month that is thirty June twenty twenty उन्हें वो स्टार्ट करना है और एज सुन एज पॉसिबल उसे कंप्लीट करना है। और फर्दर यहाँ पर देखिए मई के बाद जून जो पूरा का पूरा है, हो सकता है कि जून के बाद आपके जो भी प्रोसेस हैं, मतलब आपका जो प्रैक्टिकल नॉलेज है, फील्ड का नॉलेज है, वो भी आपको देना शुरू हो जाएगा। आप देख सकते हैं this is issue by approval of M S M R T और यहाँ पर देख सकते हैं एम टी और executive director safety and railway. दोस्तों ये जो नोटिफिकेशन है ये कहीं ना कहीं सभी कैंडिडेट्स के हित में है। बहुत अच्छी बात है कि ऑनलाइन कोर्सेज प्रोवाइड कर दिया कि कैंडिडेट्स को भी ऐसा ना लगे, स्पेशली जिनके पास Joining letter आ चुका है और जो बस ट्रेनिंग का इंतज़ार कर रहे थे, तो एज सुन एज पॉसिबल उनका ट्रेनिंग सेशन भी ऑनलाइन स्टार्ट हो जाएगा। दोस्तों इसी के बीच सबसे बड़ा क्वेश्चन ये आता है कि कब तक Joining letter आ सकता है। तो दोस्तों कहीं ना कहीं कह सकते हैं कि जो कोरोना है मई थर्ड मई तक तो अपना लॉकडाउन चलते रहेगा। मई के बाद जून का कह रहे हैं कि फर्स्ट या सेकेंड वीक में कहीं ना कहीं इसका असर कम होगा और जो आपका Joining का प्रोसीजर है वो स्टार्ट हो जाएगा। तो Dosto aaj ke video me इतना ही। मैं आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आएगा तो लाइक कर दीजिएगा। आपके क्या डाउट्स क्या क्यूरीज है प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करना ना भूलिए। Thank you so so much दोस्तों, अपना खुद का ध्यान रखिए, घर पर रहे, सेफ रहे, सुरक्षित रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।